स्क्रीन पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है स्क्रीन पर आप इस वक्त देख सकते हैं पिएच्टी अडमिशन नोटिफिकेशन कवर करने जा रहे हैं जहां पर विदाउट नेट गेट से वाले कैंडिडेट भी अप्लिकेशन बिल्कुल डाल सकेंगे इलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मास्टर्स डिग्री है यहां पर जो फिनेंशल एसिस्टेंस है वो दी जा रही है सेलेक्टेट कैंडिडेट्स को दी जाएगी अप्टू फॉर्स टू येर्स 25,000 पर मन्त एज रिसर्च स्कॉलर्शिप थोर्ड येर 30,000 रुपीज पर मन्त तो इस तरीके से multiple fellowship available है जहां हम notification जिस university की cover करने जा रहे 25,000 रुपीज पर मन्त थोर्ड येर में 30,000 रुपीज पर मन्त और अगर कुछ candidates को teaching assistantship के रूप में दी जा रही है 10,000 रुपीज पर मन्त financial assistantship तो यहां पर बता दू all candidates के लिए ये available नहीं है यहां पर जो merit basis पर selection कुछ university मैंने पहले cover किया जहां पर सभी candidates को सभी PhD scholars को full time scholars को दी जा रही है PhD fellowship पर यहां पर सभी को नहीं दी जाएगी जो merit basis पर select होगे उनको दी जाएगी teaching assistantship 10,000 रुपीज पर मन्त और एक 25,000 रुपीज पर मन्त तो यह notification कवर करते हैं PhD admission notification eligibility master's degree आगे बढ़ते हैं website पर और download करते हैं brochure को और main points कवर करते हैं इन notification आई वे पंडित दीन दयाल energy university की तरफ से यहां पर मैं बता दू आर्स, commerce, humanities, science, engineering, management इन सभी के subjects आपको नजर आने वाले हैं exactly क्या-क्या subjects हैं आप अगर interested हो तो आप आगे देखें वीडियो को subjects भी cover करेंगे जिन में PhD आफर हो रही है यहां पर पंडित दीन दयाल energy university पहले पंडित दीन दयाल petroleum university के नाम से जानी जाती थी जिसको rename किया गया फिर से नाम बदल दिया गया है और फिलाल ये हो गया है पंडित दीन दयाल एनर्जी युनिवेसिटी ये लोकेटेड है गांधी नगर गुजरात स्टेट में तो गुजरात स्टेट में हैं बट पीएचडी के लिए आपको जहां भी अच्छी जगा अड्मिशन मिलती है आप जाकर अड्मिशन ले सकते हैं सबसे कि अब को बताई है फिर्थ जली ये निन बात करते हैं कि क्याक्या सब्जेट से सबसे पहले मनें आपको बताएए गुजरात स्टेट में हैं अधार्व нет इस्बडेंच में इन्ग लैंगयच एन लिट्रेचर ये सारे सब्जेक्स हैं जिनमें पी duy ओ सर हो रही है English Language and Literature, Public Policy, Public Administration, Psychology, Political Science, International Relations, Mass Communication, Mass Media, Commerce, Economics, Business Administration, Marketing and Finance इसके लावर Engineering के Subjects है, Petroleum Management है, और Engineering की क्या-क्या Specialization है, यहाँ पर चेक करनी होगी आपको Solar Energy, Mechanical Energy मैं Main-Main Branches आपको बता रही हूँ, आप Sub-Branches या Specialization चेक कर सकते है PhD आपर होरी है, Solar Energy, Mechanical Energy, Thermal and Fluid Engineering में Thermal System Design, Energy Storage, Design Engineering, Manufacturing and Industrial Engineering, Industrial Management, Entrepreneurship, Electrical Engineering, Chemical Engineering और इसके बाद Civil Engineering, Environmental Engineering, Water Resource Engineering and Management, Science with Physics, Chemistry Industry, Interdisciplinary Areas में भी कर सकते हैं, Mathematics, Computer Science and Engineering, Information and Communication Technology, School of Petroleum Technology, School of Petroleum Management और Liberal Arts, यहाँ पर कहीं पर मुझे Management भी नजर आई है, आप चेक कर सकते हैं, PhD भी एवेलेबल है, और पुल टाइम PhD भी एवेलेबल है, पार्ट टाइम के लिए 50,000 रुपीज पर सेमेस्टर चार्ज किये जा रहे हैं, जिसमें की मेस, होटल और ट्रांस्पोर्टेशन वगरे नहीं हैं, इंक्लूर्सिव, पुल टाइम PhD के लिए 25,000 रुपीज पर सेमेस्टर ट्यूशन फी के तोर पर ली जा रहे हैं, इसमें कुछ और एक्स्ट्रा भी आड़ होंगे, जैसे आप होटल, होस्टेल लेते हैं, मेस लेते हैं, ट्रांस्पोर्टेशन वगरे के चार्जेज आपको और एड़ होंगी, यह लाइब्रेरी डिपोजिट 5,000 रुपीज और रिफंडेबल होती है, जो और कॉशन मनी डिपोजिट 10,000 रुपीज यह आपको रिफंडेबल होती है, तो यह इस तरीके से फी की ड साइकोलोजी वगरा, इकोनामिक्स मों मैंने आपको पहले बता दी, आप वीडियो को बैक कर लें और देख लें, अगर सब्जेक्ट मिस कर दिया आपने, 55% माक्स हैं, मास्टर्स डिग्री में तो बिल्कुल आप अप अप्लिकेशन डाल सकते, इसी तरीके से बाकी सारे इ अप्लिकेशन डाल सकते हैं, मैनेजमेंट में, MBA, Mtech, M.E. Management और Engineering में, MBA, M.T.E.C.A.A.I.C.W.A.C.S.M.E.M.T.E.C.E.C.S.M.E.M.T.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C.E.C. written aptitude test, what shall consist 50% research methodology रहेगी और 50% जो है वो रहेंगे आपके subject से related questions तो written aptitude test होगी और दूसरी जो है candidate shortlisted on the basis of entrance test as mentioned above तो इसके बाद personal interview के लिए आपको appear होना होगा personal interview में भी आपको क्या questions किस area से पुछे जाएंगे वो भी यहाँ पर दी गई हैं तो यह आपको अच्छी तरह से देख सकते हैं important dates आप चेक कर सकते हैं page number यह जो brochure है वो 16 pages की है 16 pages की page number 11 11th page number पर last date of online application 31st May 2021 तक आप last date last application डाल सकते हैं अभी जो currently scenario children to date extend भी हो सकती है बाकी जो date से हो अभी आने वाले की return aptitude test कब होगी बाकी के pre payment etc कब तक होगी यह आने वाले वेबसाइट पर update होंगी बात में यह official website है पंडित दिद्मदयाल एनर्जी युनिवरसिटी की PDAU यहाँ पर आपको admission section में नज़र आने वाली है सारी details PhD admission rules 2021 PhD application form और syllabus भी यहाँ पर exam के लिए दीन ही है तो यहाँ पर आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं बाकी application form भी यहाँ पर available है page number 8 पर दीवी है application fee rupees 700 rupees तो 700 रुपे non refundable application fee है यह आपको non refundable रहेगी पाकी कि किसी भी category के लिए कोई relaxation नहीं है fee में एक ही fee दी हुई है आप रुपी 700 रुपी तो यह link में आपको वीडियो के description box में available कराते हैं इस पर click करके आप सारी details अची तरीके से check कर सकते है पंडित दीन दयाल जो थैंक यह वेरी मुच